हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और crypto Bar में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में bitcoin की तो बात करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ इस वीडियो में हम एक कॉइन ऐसा कवर करेंगे जो कि आपको डेफिनेटली शॉर्ट टर्म में बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। तो वीडियो को ध्यान से देखना, जो लोग चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करना, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो ये है btc USDT का चार्ट और ये हमने लिया हुआ है CoinEx का चार्ट। तो ये डेली चार्ट है, इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं यहाँ पे और ये वॉल्यूम हटाते हैं यहाँ से और इसको थोड़ा सा और नीचे करते हैं MACD को, ठीक है। तो ये हमने डेली का चार्ट लिया हुआ है CoinEx का और यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक ट्रेंड लाइन बनाई हुई है जो कि बहुत पहले से काम करती आ रही है, ठीक है। ये एक ट्रेंड लाइन है जिसने यहाँ पे रेजिस्टेंस दिया था bitcoin को 26 जून 2019 को, ठीक है। यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके bitcoin नीचे गया था और फिर जब bitcoin ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो price काफ़ी ज़्यादा ऊपर गया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं bitcoin ने इसी रेजिस्टेंस को जो ये अब सपोर्ट बन चुका है इसको टेस्ट किया यहाँ पे एक और दो बार और फिर price ऊपर गया, ऊपर गया और फिर यहाँ पे टेस्ट किया, फिर price ऊपर और अभी फिर से वापस से उसी सपोर्ट पे आ चुका है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, एक बार फोर आवर पे करते हैं। तो ये हमने कर लिया फोर आवर पे और फोर आवर पे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था, है ना, ब्रेकआउट हुआ था, सारी चीज़ें पॉजिटिव थी। और डेली में अगर MACD भी देखें तो क्रॉस ओवर भी पॉजिटिव हो चुका था MACD का, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए, ये क्रॉस ओवर हुआ था और एक बार ग्रीन बना था यहाँ पे, तो सारी चीज़ें पॉजिटिव थी। अचानक से मार्केट में बहुत ज़बरदस्त फॉल आया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंडल भी बोलिंगर बैंड की येलो लाइन से ऊपर क्लोज हुई थी और अचानक से सडन डंप आया, बहुत ही ज़बरदस्त डंप था, तो सारी की सारी मार्केट एकदम से बिखर गई, है ना। तो जिन लोगों ने यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाकर ट्रेड लिया होगा वो बच गए होंगे, नहीं तो लिक्विडेट बहुत सारे लोग हुए होंगे, क्योंकि ये एक लिक्विडेशन का जाल था, क्योंकि यहाँ से लोगों ने लॉन्ग किया होगा, कैंडल भी ऊपर क्लोज थी, क्रॉस ओवर भी हो चुका था, ब्रेकआउट भी हो चुका था, सारी की सारी चीज़ें पॉजिटिव थी। तो सब लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग्स ओपन किए थे अपने, और लॉन्ग ओपन करने की वजह से ही यहाँ पे मार्केट का लिक्विडेशन हुआ, ठीक है। लिक्विडेशन हो गया सबका, बहुत ज़बरदस्त तरीके से लिक्विडेशन हुआ उस दिन। तो अभी यहाँ पे हमें देखना है कि bitcoin कहाँ कहाँ पे सपोर्ट ले सकता है, कहाँ से नीचे गिर सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो तीन चीज़ें हैं। एक तो ये जो रेड लाइन है जो कि मैंने बताया 2019 से एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, फिर इसने यहाँ पे आके सपोर्ट का काम किया। तो अभी इस सपोर्ट पे price आया नहीं है, येलो सपोर्ट पे अभी price है, यानी कि 35,354। और उस दिन मैं आपको टेलीग्राम पे update भी दे रहा था कि हम 36,000 तक बड़ी आराम से आ सकते हैं अगर ये कैंडल यहाँ पे क्लोज नहीं होती। एक सपोर्ट थी हमारे पास, अगर कैंडल उससे ऊपर क्लोज होती तो हमारी जान बच सकती थी, लेकिन कैंडल उसके नीचे क्लोज हुई तो हम नीचे की तरफ आ गए। तो यहाँ पे अभी जो करंट price चल रहा है वो चल रहा है 35,930। ठीक है, price जो आया, price की जो विक बनी 35,300 के आसपास की बनी। तो अभी यहाँ पे और क्या चांसेस हो सकते हैं, तो देखिए अगर यहाँ पे और फॉल होता है तो ये जो रेड लाइन है यहाँ पर price आके एक बार टेस्ट कर सकता है बिल्कुल करेक्ट 35,000 तक। और यहाँ पे अगर एमएसीडी देखें तो एमएसीडी की तरफ से तो कोई अभी तक पॉजिटिव हमें सिग्नल नहीं मिल रहा है। यहाँ पे जो सिग्नल मिल रहे हैं वो यही मिल रहे हैं कि price यहाँ से नीचे फॉल हो सकता है एक बार और, और अगर फॉल होगा तो 35,000 तक अगेन price आ सकता है। अब अगर 35 को ब्रेक करके नीचे आता है बाई चांस, क्योंकि इसने ऊपर की जितनी भी सपोर्ट्स थी, जितनी भी हम लेके चल रहे थे, सबके सब ब्रेक कर दिया, नीचे आ गया अभी price. अगर इसको भी 35 को भी ब्रेक करता है तो क्या होगा, तो फिर नीचे हमारे पास दो सपोर्ट और हैं, एक है 31,700 के आसपास और दूसरी है 29,600। तो अगर price इस वाली रेंज को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली price इसके बीच में ज़रूर पहुंचेगा, ये वाली रेंज के, ठीक है, ये यहाँ तक है ये रेंज, तो इस रेंज के बीच में ज़रूर पहुंचेगा price अगर इसको ब्रेक करता है। विक बना के ऊपर अगर इस रेड लाइन से ऊपर कैंडल क्लोज होती है तो मच बेटर है, अगर नहीं क्लोज होती है, नीचे की तरफ क्लोज होती है, तो फिर price धीरे धीरे और ज़्यादा नीचे ड्रॉप हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में पहले से ही होनी चाहिए कि इस तरीके से मार्केट में अभी हो सकता है। तो futures में कोई भी लॉन्ग ना करें। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि धीरे धीरे आप जो भी कॉइन बाय कर रहे हैं उसके डिप यहीं से बाय करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे अभी जो करंट price चल रहे हैं जितने भी कॉइन्स के, यहाँ पे आप 40 या 50% बाय कर सकते हैं और बाकी अगर धीरे धीरे नीचे डिप आती है तो थोड़ा थोड़ा करके और आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये एक सुनहरा मौका हो सकता है आपके कॉइन्स में बढ़ोतरी करने का या डीसीए करने का, ठीक है। तो ये थी bitcoin की बात। अभी हम सीधा चलते हैं उस कॉइन पर जो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है अगर यहाँ से मार्केट ऊपर जाती है तो। तो वो कॉइन है वेव्स। वेव्स को एक बार हम देखेंगे, वेव्स का जो ऑल टाइम हाई था, हालांकि अभी बुल रन नहीं आया था, लेकिन, लेकिन इस वाले सीजन में इसने एक बुल रन यहाँ पे दिखाया कि हाँ बुल रन आया और इसने अपने जो ऑल टाइम हाई था उसको ब्रेक करके एक नया ऑल टाइम हाई भी बनाया और वापस से फिर से price अभी डंप होके वहीं पे आ गया। तो यहाँ पे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है वेव के लिए। तो वेव अभी 13.58 का इसका price चल रहा है और मेरे हिसाब से यहाँ पे आपको कम से कम 70% वेव बाय करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें इसकी अभी पॉजिटिव दिखाई दे रही है। अगर और ज़्यादा नीचे जाता है तो पता है तो कम से कम 70% आप इसको करंट price पे बाय कर सकते हैं। बाकी अगर price फॉल होता है तो धीरे धीरे करके आप यहाँ तक इसको बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या देखना है, यहाँ पे हमें देखना ये है कि वेव जब एकदम से बुलिश होता है तो बहुत तेज़ी के साथ ऊपर जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो तीन बार इसका price बहुत बढ़िया तरीके से ऊपर गया और अभी यहाँ से इसने एट डॉलर से जो रैली बनाई वो सीधी सिक्सटी थ्री डॉलर तक की थी। तो यहाँ पे अगर एट डॉलर पे किसी ने इसको बाय किया होगा।
तो लगभग 700 परसेंट का प्रॉफिट उसने गेन किया होगा। तो अभी वापस से price 13.58 के आसपास है, तो मेरे हिसाब से ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि हम वेव को यहाँ पे बाय करें और थोड़ा सा वेट करें मार्केट के ऊपर जाने का, या मार्केट ऊपर भी नहीं जाती, स्टेबल भी रहती है, तो वेव यहाँ से हमें कम से कम 50 से 60 या 70 परसेंट का प्रॉफिट बड़ी आसानी से दे सकता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। समय देने के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।